Hello everyone, this is Diksha Rathore and welcome to Gautamonlinestudy. तो इस वीडियो में हम hindi pedagogy के 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आपके CTET, MPTET, reet exam के लिए इंपॉर्टेंट है। तो सभी को वीडियो कंप्लीट देखनी है, अपना इवैल्यूएशन करना है और वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो है, स्कूलों में प्राय व्याकरण शिक्षण नीरस व अरुचिकर हो जाता है, इसका कारण क्या है? शिक्षकों में व्याकरण के पर्याप्त ज्ञान का अभाव है। अन्य विषयों के शिक्षण में किसी भाषा के व्याकरण का कोई योगदान नहीं होता। व्याकरण को सिखाने के लिए प्राय पुस्तक प्रणाली का सहारा लिया जाता है या व्याकरण सिखाने में, व्याकरण सीखने में छात्रों की कोई रुचि नहीं होती। तो सही आंसर क्या होगा वो देख लीजिए। तो बिल्कुल सही आंसर हो जाता है, देखिए व्याकरण को सिखाने के लिए प्राय पुस्तक प्रणाली का सहारा लिया जाता है, तो बिल्कुल सही आंसर होगा हमारा थर्ड आंसर। नेक्स्ट है, निबंध रचना में इसके दो गुणों कला पक्ष एवं भाव पक्ष का ध्यान रखा जाता है। निम्नलिखित में से किस गुण का संबंध कला पक्ष से नहीं है, तो वो हमें बताना है। ठीक है, तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लीजिए। विषय अनुसार शब्दावली का प्रयोग, विचारों की नूतनता, भावानुकूल भाषा या सरल वाक्य रचना। तो क्वेश्चन में पूछा है कि भाई आ, किस गुण का संबंध कला पक्ष से नहीं है, तो है विचारों की नूतनता। बी आंसर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट is, निम्नलिखित में से कौन सा मौखिक भाव प्रकाशन शिक्षण का उद्देश्य है? छात्रों को सरल एवं मुहावरेदार भाषा का प्रयोग करना सिखाना, छात्रों में स्वाभाविक ढंग से परस्पर वार्तालाप करने की आदत विकसित करना, छात्रों को धारा प्रवाह प्रभाव उत्पादक वाणी में बोलना सिखाना या उपरोक्त सभी। तो बिल्कुल सही आंसर हो जाता है मौखिक भाव प्रकाशन शिक्षण का उद्देश्य जो है छात्रों को सरल और मुहावरेदार भाषा का प्रयोग करना भी सिखाना है और स्वाभाविक ढंग से वो परस्पर वार्तालाप कर सके और धारा प्रवाह जो है वाणी में वो बोल सके, प्रभाव उत्पादक वाणी में। तो फोर्थ आंसर बिल्कुल सही हो जाता है। भाषा सीखे जाने के क्रम में वैज्ञानिक पड़ताल भी साथ साथ चल, साथ साथ चलती रहती है। यह कथन किसका है? चॉम्स्की, ओरोरिन, वाइगोत्स्की या जीन पियाजे। तो ये जो कथन है ये किसका है? चॉम्स्की का। फर्स्ट आंसर बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से कौन सा उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? सही रूप में समझना, व्याकरण के नियमों को रटना, निजी अनुभव के आधार पर भाषा का सृजनशील प्रयोग या दूसरों के अनुभव से जुड़ पाना और संदर्भों में चीज़ों को समझना। तो भाषा शिक्षण का जो उद्देश्य नहीं है, तो बिल्कुल आ, सही आंसर जो हो जाता है, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है कि दूसरों के अनुभव से जुड़ पाना और संदर्भों में चीज़ों को समझना। तो डी आंसर बिल्कुल सही है। सुहेल एक आ, साल पहले असम से पंजाब आया। वह हिंदी भाषा का प्रयोग करते समय त्रुटियाँ करता है। एक शिक्षक के रूप में आप किस कथन को सही मानेंगे? उसे रोज एक घंटा हिंदी भाषा के शब्द बोलने का अभ्यास कराना चाहिए। सुहेल को भाषा प्रयोग के अधिकाधिक अवसर व प्रोत्साहन देना चाहिए। सुहेल को बार बार उसकी त्रुटियों के बारे में बताना चाहिए या सुहेल की मातृभाषा का प्रभाव लक्ष्य भाषा पर नहीं पड़ने देना चाहिए। तो सिक्स का सही आंसर जो होगा वो है कि सुहेल को भाषा प्रयोग के अधिक से अधिक अवसर देने चाहिए और प्रोत्साहन देना चाहिए। तो बी आंसर बिल्कुल सही है। भाषा के सतत और व्यापक मूल्यांकन का उद्देश्य है बच्चों की सीखने की प्रक्रिया को समझकर उपयुक्त शिक्षण अधिगम प्रक्रिया अपनाना, अगली कक्षा में प्रोन्नत करने हेतु साक्ष्य जुटाना, बच्चों की त्रुटियों की पहचान करना या मूल्यांकन की परंपरा का निर्वाह करना। तो सेवन का सही आंसर हो जाता है कि बच्चों के सीखने की प्रक्रिया को समझकर उपयुक्त शिक्षण अधिगम प्रक्रिया अपनाना। तो ए आंसर बिल्कुल सही है। बच्चों को बाल साहित्य उपलब्ध कराने के क्या लाभ हैं? ऑप्शन है श्रवण कौशल का विकास, लेखकों से परिचय, बच्चों को विविधतापूर्ण भाषिक सामग्री पढ़ने के अवसर देना या पात्रों का चरित्र चित्रण करने की कुशलता का विकास। तो एट्थ का बिल्कुल सही आंसर हो जाता है कि बच्चों को विविधतापूर्ण भाषिक सामग्री पढ़ने के अवसर देना। तो सी आंसर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, भाषा सीखने सिखाने का उद्देश्य है अपनी बात की पुष्टि के लिए तर्क देना, विभिन्न स्थितियों में भाषा का प्रभावी प्रयोग करना, अपनी बात कहना सीखना या दूसरों की बात समझना सीखना। तो भाषा सिखा सीखने सिखाने का जो उद्देश्य होता है डियर, कि विभिन्न स्थितियों में भाषा का प्रभावी प्रयोग करना। सेकंड आंसर बिल्कुल सही है। एक भाषा शिक्षक के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है बच्चों को भाषा प्रयोग के अवसर उपलब्ध कराना, भाषा की त्रुटियों के प्रति कठोर रवैया अपनाना, भाषा की पाठ्यपुस्तक या भाषा का आंकलन। तो राइट आंसर हो जाता है बच्चों को भाषा प्रयोग के अवसर उपलब्ध कराना। फर्स्ट आंसर बिल्कुल सही है। भाषा का प्रयोग जीवन के विभिन्न संदर्भों में होता है, केवल परीक्षा में होता है, केवल पाठ्य पुस्तक में होता है, ये केवल मुद्रित सामग्री में होता है। तो भाषा का जो प्रयोग है डियर, केवल वाला तो ऑप्शन गलत हो जाता है, जीवन के विभिन्न संदर्भों में होता है। फर्स्ट आंसर बिल्कुल सही है। 1968 के त्रिभाषा सूत्र में सूत्र में वर्णित द्वितीय भाषा का तात्पर्य क्या है? मातृभाषा, क्षेत्रीय भाषा। हिंदी भाषी राज्यों में मातृभाषा एवं क्षेत्रीय भाषा को छोड़कर कोई भी अन्य आधुनिक भाषा या अंग्रेजी। गैर हिंदी भाषी राज्यों में अन्य आधुनिक भाषाओं एवं अंग्रेजी को छोड़कर मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा।
तो ट्वेल्व का सही आंसर जो होगा हमारा थर्ड आंसर, ठीक है। भारतीय भाषाओं को संविधान की किस अनुसूची में शामिल किया गया है? द्वितीय, अष्टम, तृतीय या चतुर्थ? तो किस अनुसूची में शामिल किया गया है भारतीय भाषाओं को? वो है अष्टम। दो भाषा बोलने वाले बच्चों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? वे अन्य भाषाओं पर भी अच्छा नियंत्रण रखने की योग्यता रखते हैं। वे शैक्षिक स्तर पर भी ज़्यादा रचनात्मक होते हैं। उनमें ज़्यादा सामाजिकता और सहिष्णुता नहीं पाई जाती या विविध सोच में ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन करते हैं। तो जो कथन सत्य नहीं है कि उनमें ज़्यादा सामाजिकता और सहिष्णुता नहीं पाई जाती, ठीक है। नेक्स्ट है, उपचारात्मक शिक्षण को सफल बनाने के लिए निम्नलिखित में से किसका सहारा लिया जाता है? दृश्य श्रव्य साधनों का शिक्षण विधियों का अभ्यास कार्य का, केवल ए, केवल बी, केवल सी या ये सभी। तो इसमें ऑडियो विजुअल एड का भी यूज़ किया जाता है, शिक्षण विधियों का भी और अभ्यास कार्य का भी। तो तीनों ऑप्शन सही है, हमारा फोर्थ आंसर बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है, हिंदी भाषा के प्रश्न पत्रों के अंतर्गत चयन प्रकार के सभी प्रश्न किस प्रकार के प्रश्न होते हैं? वस्तुनिष्ठ, लघुत्तरीय, अति लघुत्तरीय या निबंधात्मक। तो किस तरह के प्रश्न होते हैं ये? तो ये वस्तुनिष्ठ प्रश्न होते हैं, ऑब्जेक्टिव प्रश्न। फर्स्ट आंसर बिल्कुल सही है। मौखिक अभिव्यक्ति में स्वाभाविकता बनाए रखने के लिए, स्वाभाविकता बनाए रखने के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? प्रभावोत्पादकता के लिए बनावटी बोली का प्रयोग, सरल एवं सहज भाषा का प्रयोग, अत्यधिक विद्वता पूर्ण भाषा का प्रयोग ताकि सामान्य लोग इसे नहीं समझ सके, या उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर है प्रभावोत्पादकता के लिए बनावटी बोली का प्रयोग। इसका जो सही आंसर होगा हमारा, देखिए इसमें कौन सा महत्वपूर्ण है, सरल एवं सहज भाषा का प्रयोग है। सॉरी, इसमें नेगेटिव नहीं पूछा था, अगर नेगेटिव होता तो फर्स्ट आंसर होता। तो सरल एवं सहज भाषा का प्रयोग, तो बी आंसर बिल्कुल सही है। हिंदी भाषा शिक्षण में निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य है कमजोरियों का पता लगाना, कमजोरियों को दूर करना, उपचारात्मक सुझाव देना या ये सभी। तो निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य होता है कमजोरियों का पता लगाना भी है, उनको दूर करना भी है और उपचारात्मक सुझाव देना। तो 18 का सही आंसर हो जाता है डी आंसर। नाटक शिक्षण में सतत और व्यापक मूल्यांकन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? लिखित परीक्षा, मुख्य संवादों को सुंदर रूप में लिखना, पढ़े गए नाटक का मंचन या पात्रों का चरित्र चित्रण लिखना।
तो बिल्कुल सही आंसर है पढ़े गए नाटक का मंचन। सी आंसर बिल्कुल सही है। अगला है, छात्रों से उनकी रुचियों एवं अभिवृत्तियाँ आदि के विकास के बारे में सूचना प्राप्त करने के लिए निम्नलिखित में से इनमें से जो इम्पोर्टेंट और उपयुक्त प्रविधि मानी गई है, समाजमिति, पड़ताल सूची, क्रम निर्धारण, मान रेटिंग स्केल या प्रश्नावली। तो इसका जो सही आंसर हो जाता है हमारी प्रश्नावली विधि। तो बिल्कुल सही आंसर है हमारा डी आंसर। ईश्वर को ईश्वर कहना किस प्रकार के उच्चारण दोष का उदाहरण है? स्वरागम, स्वरभक्ति, स्वरलोप या इनमें से कोई नहीं। 21 का जो बिल्कुल सही आंसर है वो है हमारा बिल्कुल आ, सही आंसर हो जाता है हमारा, हाँ बिल्कुल डियर, सी आंसर बिल्कुल सही है। ठीक है, स्वर लोप, तो सी आंसर बिल्कुल सही होगा। हिंदी भाषा शिक्षण में उपचारात्मक शिक्षण की विधियां निम्न में से कौन सी नहीं है? अतिरिक्त कक्षाएं, व्यायाम, गोष्ठियां या विशिष्ट अभ्यास। तो जो नहीं है उपचारात्मक शिक्षण की विधि वो है व्यायाम। अर्थानुभूति, पृष्ठति, सदति, स्तुति, परमोनुचीयता। डियर ये ऑप्शन जो है आ, सही नहीं है। ठीक है, ये मिसप्रिंट है तो इसको भी अभी समझ में कुछ भी नहीं आ रहा है, तो ये आप कट कर दो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। बच्चों में भाषा सीखने की क्षमता जो है जन्मजात होती है। ऑप्शन है भाषा शिक्षण का कार्य नहीं किया जाना चाहिए, भाषा शिक्षण का कार्य घर पर ही किया जाना चाहिए, उनकी क्षमता का भरपूर प्रयोग करते हुए भाषाई नियम सिखाए जाने चाहिए, या बच्चों को समृद्ध भाषिक प्रवेश उपलब्ध करवाना चाहिए। तो भाषा सीखने की जो क्षमता होती है वो जन्मजात होती है, इसीलिए बच्चों को जो है समृद्ध भाषिक प्रवेश उपलब्ध कराया जाना चाहिए। डी आंसर बिल्कुल सही है। भाषा कौशलों के बारे में कौन सा कथन सही है? भाषा के कौशल केवल क्रमबद्ध रूप से ही सीखे जाते हैं। भाषा के कौशल परस्पर अंत संबंधित हैं। भाषा के कौशलों में केवल पढ़ना लिखना ही महत्वपूर्ण है, या भाषा के मूल रूप से कौशलों में केवल सुनना बोलना ही महत्वपूर्ण है। तो केवल वाला तो नेगेटिव है, तो ये तो गलत हो जाता है और क्रमबद्ध रूप से नहीं सीखे जाते हैं, बल्कि जो भाषा के चारों कौशल होते हैं वो अंत संबंधित होते हैं। तो सी आंसर बिल्कुल सही है, सॉरी सेकंड आंसर बिल्कुल सही है। अगला है, भाषा जो है सीखने सिखाने में पाठ्य पुस्तकों का विशेष महत्व होता है। जीवन की विभिन्न स्थितियों को साधती है, व्याकरण पर ही आधारित होती है, या जानने का अर्थ उसका व्याकरण जानना है। तो भाषा जो है 26 का सही आंसर जो होगा जीवन की विभिन्न स्थितियों को साधती है, बी आंसर बिल्कुल सही है।
सतत मूल्यांकन का एक निहितार्थ है बच्चों के परीक्षा संबंधी भय को समाप्त करना, प्रतिदिन परीक्षाएं लेना, हर महीने परीक्षाएं लेना या बच्चों के भाषा प्रयोग का निरंतर अवलोकन करना। तो राइट आंसर हो जाता कि बच्चों के भाषा प्रयोग का निरंतर अवलोकन करना। डी आंसर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, भाषा के आधारभूत कौशल हमेशा अर्जित किए जाते हैं, सर्वथा पृथक हैं, अंत संबंधित होते हैं या क्रमबद्ध रूप से चलते हैं। तो भाषा के जो आधारभूत कौशल होते हैं डियर, ये अंत संबंधित होते हैं, ठीक है, कोरिलेट होते हैं। तो सी आंसर बिल्कुल सही है। भाषा की कक्षा में समाचार पत्र पत्रिकाओं का उपयोग यह सुनिश्चित करता है कि बच्चों की भाषा पर समाचार पत्र पत्रिकाओं का प्रभाव पड़े, बच्चों को मुख्य शीर्षक याद है, बच्चे प्रमाणित लेख समाचार आदि पर अपनी प्रतिक्रिया करने देने की क्षमता रखते हैं या शिक्षण सामग्री का उपयोग हो रहा है। तो राइट आंसर हो जाता है हमारा थर्ड आंसर। विद्यालय आने से पूर्व बच्चे भाषा के व्याकरण की सचेत समझ रखते हैं, भाषा का बिल्कुल भी ज्ञान नहीं रखते, अपनी भाषा में समझने समझाने की कुशलता से लैस होते हैं या सभी भाषाओं में पूर्ण दक्षता रखते हैं। तो विद्यालय आने से पहले जो बच्चे होते हैं अपनी भाषा में समझने समझाने की कुशलता से लेस होते हैं। तो सी आंसर बिल्कुल सही होगा। ठीक है, तो डियर यही थे हमारे थर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपके कितने सही हुए हैं कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Thanks for watching my video. Do like, share and subscribe my YouTube channel. Till then bye bye, रब राखा, जय भोलेनाथ।